नमस्कार and I welcome you to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. देखिए, कहा जाता है कि ऊपर वाले के घर में देर है अंधेर नहीं है, इवेंचुअली Justice मिलता है और india को फाइनली Justice मिल चुका है। यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट में 12 साल के लंबे इंतजार के बाद india का नाम अब हटा दिया गया है। यहाँ पे मैं एक ऐसी रिपोर्ट की बात कर रहा हूँ जहाँ पर फोकस होता रहा बच्चों पर कि वॉर जहाँ पे हो रही है, कॉन्फ्लिक्ट हो रही है, वहाँ पर बच्चों पे क्या इम्पैक्ट आ रहा है, बच्चे कितने जेल में हैं, कितने बच्चे हैं जो आज के समय लड़ रहे हैं। तो इस रिपोर्ट में india का नाम पिछले 12 साल से आ रहा था kashmir issue को लेकर और फाइनली भारत सरकार के प्रयास के बाद UN को यहाँ पे समझाया गया, UN को हमने बहुत सारे एविडेंस दिखाए और इवेंचुअली यूनाइटेड नेशंस मान गया कि हाँ ठीक है, india का नाम अब हटा देना चाहिए इस रिपोर्ट से। तो ये देखिए, एक बहुत अच्छी न्यूज़ है, डिस्कस करेंगे यहाँ पर ये रिपोर्ट कौन सी थी, इस रिपोर्ट में लिखा क्या था और इसका बेनिफिट india को क्या मिलेगा इन the near future, नाम हटने से india को क्या बेनिफिट मिलेगा। तो काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में क्रिकेट के इतिहास में वो पहले बॉलर कौन से बने हैं जिन्होंने लगातार 100 टेस्ट मैच खेले हैं, एक भी टेस्ट मैच में कोई इंजरी नहीं हुई, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, लगातार 100 टेस्ट मैच खेले हैं इस बॉलर ने। बताइए यहाँ पर किसकी बात की जा रही है। इस टॉपिक पर रिसेंटली बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए थे, पैट कमिंस, रोहित शर्मा, बुमराह या फिर नेथन लॉयन। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ओके, तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये एक स्क्रीनशॉट है UN की रिपोर्ट का। यहाँ पे लिखा है children and armed conflict report of the secretary general. ये report UN time to time publish करता था और इस रिपोर्ट में देखिए कई कंट्रीज का नाम आता रहा, जैसे कि Burkina Faso, Cameroon, the Lake Chad Basin, Nigeria, Pakistan, Philippines, और इसमें देखिए india का भी नाम आ जाता था सिर्फ kashmir की वजह से। और इस रिपोर्ट में लिखा क्या होता था, देखिए रिपोर्ट में काफी लंबे समय से 12 सालों से ये लिखा होता था कि kashmir में कॉन्फ्लिक्ट चल रही है। उस कॉन्फ्लिक्ट में काफी बार जो ग्रुप्स जो kashmir को भारत से तोड़ना चाहते हैं वो बच्चों को भी अपने ग्रुप में डाल देते हैं, उनको भी बंदूकें चलाना वगैरह सिखा देते हैं और फिर kashmir कॉन्फ्लिक्ट में वो बच्चे भी इन्वॉल्व हो जाते हैं और काफ़ी बार ना इन बच्चों को फिर इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस जेल में डाल देती है। ये बात इस रिपोर्ट में लिखी हुई थी और india का नाम इस सब की वजह से UN में और जगह काफ़ी बार खराब हुआ। अब यहाँ पे आप समझ सकते हैं कैसे खराब हुआ होगा। ये सब जो इश्यूज हैं ये pakistan ने अग्रेसिवली यूज किए india के अगेंस्ट UN में। जब भी ह्यूमन राइट्स का इशू आता था, UN में डिस्कशन होता था kashmir को लेकर, तो pakistan सीधा ये रिपोर्ट पिकअप करता था और ये कहता था कि देखिए आपके सामने प्रूफ है, UN की खुद ही रिपोर्ट कह रही है कि india में चिल्ड्रन बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं because of conflict in Kashmir. तो pakistan ने 2022 तक भी मैं कहूँगा अग्रेसिवली इस रिपोर्ट का इस्तेमाल किया। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे इनका एक न्यूज़ आउटलेट है और यहाँ पे लिखा हुआ है कि जी Kashmiri children worst victim of Indian state terrorism, ये ऑफ कोर्स pakistan की लैंग्वेज है। ये बातें इन्होंने UN में और जगह काफ़ी प्रमोट करी, इस रिपोर्ट का सहारा लिया, इवन दो इवन दो pakistan खुद इस रिपोर्ट में आता है। हालांकि pakistan ये कहता है कि हमारा इशू कुछ और है, हमारा नाम इस रिपोर्ट में आया है because of Afghanistan border और बलूचिस्तान में जो हो रहा है, इनके हिसाब से सिंस ये एक डिस्प्यूटेड इशू का पार्ट नहीं है तो इसलिए इसकी इंपॉर्टेंस कम हो जाती है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि ये जो रिपोर्ट थी UN की, इसमें india का नाम ड्रॉप करना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था india के लिए। और अब यहाँ पे आपका सवाल आएगा कि हमने UN को कैसे समझाया कि kashmir में ये बच्चे हैं, इनकी सिचुएशन अब काफ़ी बेटर है। तो देखिए, मेन यहाँ पे india का एस्पेक्ट ये था कि अगर मान लो कोई ग्रुप है, अब वैसे ग्रुप भी काफ़ी कम हो गए हैं kashmir में जो सेपरेटिज्म करना चाहते हैं, मगर मान लो कोई एक ग्रुप है, उसने किसी बच्चे को पकड़ लिया या फिर उसको ट्रेनिंग दे दी कि बंदूक कैसे चलाते हैं, इंडियन आर्म फोर्सेस के अगेंस्ट बच्चों को वो यूज़ कर रहे हैं और बाद में इंडियन आर्म फोर्सेस उस ग्रुप को ख़त्म कर देते हैं, बच्चे वापस इंडियन आर्म फोर्सेस के पास आ जाते हैं। उस केस में ना हम एक वर्कशॉप चलाते हैं। ये बात हमने UN को समझाई कि नवंबर 2022 से हम आपके साथ UN के साथ एक वर्कशॉप चला रहे हैं kashmir में, जहां पर ऐसे बच्चों को वापस एक नॉर्मल पाथ में कैसे लाया जाए उसका प्रयास किया जाता है। उसके अलावा इंडियन गवर्नमेंट ने यह भी बताया कि चाइल्ड वेलफेयर कमेटी और जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड के अंडर हम पूरी कोशिश करते हैं कि बच्चों के साथ प्रॉपर व्यवहार हो, कुछ ऐसा केस ना हो जाए कि एक बच्चा है वो गलत रास्ते में चला गया, अब वो वापस मेन स्ट्रीम लाइन में आना चाहता है तो वो जेल में चला गया या फिर उसको पनिशमेंट हो रही है। कोशिश ये की जा रही है कि बच्चों का भविष्य खराब ना हो। तो ये सारी एश्योरेंसेज UN को दी हमने, UN को समझाया कि kashmir में सिचुएशन इंप्रूव हो रही है और इन दी एंड UN मान गया। ये मैं कहूँगा भारत के लिए बड़ी जीत है। एक तो जी जी ट्वेंटी की बड़ी मीटिंग हुई kashmir में, फिर इस रिपोर्ट से india का नाम ड्रॉप हो गया, तो अब pakistan के पास एक बड़ा पॉइंट जो ये हर बार यूज़ करते थे, मुझे याद है इन्होंने काफ़ी बार सीरिया इराक की कोई फोटो कहीं से उनको मिल जाती थी, वो UN में दिखाकर कहते रहे कि देखो kashmir में बच्चों के अगेंस्ट क्या हो रहा है। तो pakistan का जो एक बड़ा प्रोपेगेंडा पॉइंट था ये हमेशा के लिए किल हो चुका है। और उसके अलावा आप देखो kashmir में धीरे धीरे ना इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ रही है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे यूएई का एक इमार ग्रुप है, बहुत ही एक मेजर कंपनी है, मॉल बनाती है ऑल ओवर यूएई। उसके अलावा यूएई में इनके वेरियस और प्रोजेक्ट्स हैं। इन्होंने सबसे पहली फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करी है kashmir में। यहाँ पे आप देख पाओगे ये ये न्यूज़ मार्च 2023 की है। जम्मू kashmir को अपना पहला FDI foreign direct investment project मिल चुका है। ये होगा मॉल ऑफ श्रीनगर। इस पर मैंने बहुत टाइम पहले वीडियो बनाई थी, मैंने आपको बताया था कि इवेंचुअली इस पर काम होना स्टार्ट हो जाएगा और अब हम देख रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट कंफर्म हो चुकी है और बहुत ही जल्द इस मॉल की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगी। यूएई kashmir में एक 60 मिलियन डॉलर का मॉल कंस्ट्रक्ट करेगा, साथ में ऑफिस टावर्स भी होंगे, इससे लोगों को रोजगार मिलेगा। और सबसे बड़ी बात देखिए, India के सामने एक बड़ा चैलेंज ये था कि pakistan समेत pakistan की जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं, इन्होंने इतनी एक खराब इमेज बना दी थी kashmir की इंटरनेशनली कि उसको रिपेयर करने में काफ़ी प्रयास लग रहा है। मुझे याद है एक बार पीएम मोदी डोनाल्ड ट्रंप से मिले यूएसए में। अब डोनाल्ड ट्रंप को जिन बातों के बारे में पता है काफ़ी अच्छे से पता है, जिन बातों के बारे में नहीं पता ना तो वो काफ़ी बार भूटान और नेपाल को भी कंफ्यूज कर जाते हैं। तो ट्रंप ने एक बार कह दिया था कि जी kashmir में तो बॉम्ब्स हैं बहुत ज़्यादा वगैरह, वो लिटरली यही कह रहे थे जो अमेरिकन मीडिया, वर्ल्ड मीडिया ने उनको फीड किया है ओवर द ईयर्स। तो मैं यहाँ पर यह कहूँगा कि इस न्यूज़ को, ये जो पर्टिकुलर न्यूज़ है कि india का नाम ड्रॉप हो चुका है, इस न्यूज़ को सर्कुलेट करिएगा। It will help India, it will help Kashmir image. और साथ ही साथ उम्मीद यही है कि साल के अंत में और भी बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स आएंगी यूएस की तरफ से, बाकी कंट्रीज की तरफ से, और kashmir एक पीसफुल एंड डेवलप्ड प्लेस बनेगा। बहुत लंबे समय तक यहाँ के लोगों ने सफ़र किया है बिकॉज ऑफ pakistan टेररिज्म, मगर अब फाइनली ये एरिया नॉर्मलसी की तरफ बढ़ रहा है। नाउ फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि who has become the first bowler in the world to play 100 consecutive test matches. तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी, नेथन लायन। यहाँ पे आप देख पाओगे ऑस्ट्रेलिया के बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पिनर है ये, और इन्होंने मजाक भी किया कि तभी मेरे सर में बाल नहीं है क्योंकि मैं लगातार टेस्ट क्रिकेट खेलता हूँ, काफ़ी टेंशन होती है, मजाक था इनका। But he has made history, first bowler ever to take part in 100 consecutive test matches. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि unacademy की मेगा 50% डिस्काउंट सेल एक्टिवेट हो चुकी है। तो अगर आप लाइफ में एक बार जेन्युइनली upsc एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाइए, पिन कमेंट में यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा आइकॉनिक कॉम्बो का। यहाँ पे आप unacademy का जो बेस्ट कोर्स है वो upsc ये परचेज कर सकते हैं। इसमें आप upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की तैयारी कर पाओगे। उसके अलावा यहाँ पे आपको एक कोच मिलेगा जो इंश्योर करेगा कि आप प्रॉपरली कोर्स को फॉलो करो, ऐसे नहीं कि खरीद के बैठ गए उसके बाद कभी देखा नहीं कोई लेक्चर वगैरह। आपको प्रॉपर मोटिवेशन भी यहाँ पे आपको मिलेगी। और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 और देखोगे आप 36 मंथ के कोर्स में आप 51% सेव कर सकते हो। सिर्फ पच्चीस सौ रुपये पर मंथ में आप परचेज कर सकते हैं unacademy का क्वालिटी कोर्स। सो यूज करिए code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.